अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी bakra Eid special namkeen gosht ki recipe जो बहुत ही टेस्टी बनने वाला है और एकदम ऑथेंटिक तरीके से हम इसको बनाने वाले हैं। जो तरीका है, रियल तरीका है इसका बनाने का, उस तरीके से हम बनाएंगे। तो रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को SUBSCRIBE और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं। namkeen gosht बनाने के लिए हमने यहाँ पर डेढ़ किलो गोश्त लिया है। ये देखिए, हमने फैट के साथ लिया है, यानी चिकनाई के साथ। दोनों तरह का इस तरह से लेंगे ना तभी बहुत टेस्टी बनेगा। अब इसको हमने अच्छे से वॉश कर लिया है और देखिए, आप छोटे पीस करवाना चाहें गोश्त के तो छोटे कर सकते हैं, बड़े चाहें तो बड़े, जैसे भी आप चाहें वैसा रख सकते हैं। अब यहाँ पर हमने इसको ऑथेंटिक तरीके से बनाने वाले हैं, तो इसमें देखिए हमने यहाँ पर लोहे की कढ़ाई ली है, तो इसको हमने बनाएंगे लोहे की कढ़ाई में। तो टेंशन मत लीजिए, अगर आपके पास लोहे की कढ़ाई नहीं है तो किसी भी पॉट बर्तन में आप बना सकते हैं इस रेसिपी को। अब इसमें हमने गोश्त ऐड कर देना है। सिंपली दो इंग्रेडिएंट जाएंगे इसमें और कुछ नहीं जाएगा, क्योंकि इसका असली तरीका यही है, ऑथेंटिकली इसको ऐसे ही बनाया जाता है। तो अब इसमें हमने वन टीस्पून नमक ऐड कर देना है और इसमें ऐड करेंगे एक गिलास पानी। तो रेसिपी पसंद आ रही है प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर दीजिए और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिए। तो यहाँ पर हमने पानी ऐड कर दिया है, एक उबाल आने देंगे। और अगर अभी तक आपने INSTAGRAM या फिर FACEBOOK पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए गोश्त में उबाल आने लगा है इस तरह से। तो अब इसको हमने कवर कर देना है, फ्लेम को बिल्कुल लो कर दीजिए और इसको तब तक पकाइए जब तक कि गोश्त अच्छे से गल ना जाए। सिर्फ बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाना है। तो देखिए हमने इसको लो फ्लेम पर पकाया था, बीच बीच में इसको चला भी दिया ताकि ये नीचे जले ना, और बहुत सारा ऑयल रिलीज़ किया है। हमने कोई ऑयल इसमें नहीं ऐड किया था, और गोश्त ने खुद से ही ऑयल रिलीज़ किया है। ये देखिए इसी में ये भुनेगा और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। अब यहाँ पर गोश्त को चेक कर लेते हैं, एक घंटा लग गया था इसको गलाने में। तो ये देखिए अब जो इसका जो चिकनाई है, मतलब ऑयल है, उसको आप एक बोल में भरकर रख लीजिए। जब भी आप सीख कबाब बनाते हैं उसमें ये ऐड कीजिए, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। फ्रिज में रख दीजिए, जब आप कबाब बनाएं तो उसमें से एक से दो चम्मच कबाबों में ऐड कर लीजिए और तब कबाब बनाइए, आपके कबाब एकदम मार्केट वाले बनेंगे। तो ये देखिए हमने इसको अच्छा सा कड़क सा तल लिया है। इस तरह से फ्राई कर लें, जैसा भी जितना भी कड़क आप चाहते हैं उतना इसमें फ्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने फ्राई कर लिया, अब इसको हमने बाहर निकाल लेना है। तो ऑयल को हम कढ़ाई में छोड़ेंगे और इसको सिर्फ गोश्त को बाहर निकालना है। तो ये देखिए बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुआ है। और और अगर हाँ आपको हमारी प्रेशर कुकर वाली namkeen gosht ki recipe चाहिए तो वो भी हमारे चैनल पर अपलोड है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब इसमें हम ऐड करेंगे सिर्फ चाट मसाला और नींबू, और कुछ इसमें नहीं जाएगा। तो हमने जितना आप चाट मसाला खाना चाहते हैं उतना इसमें चाट मसाला ऐड कर लें, और जितना खट्टा खाना चाहते हैं उतना इसमें Lemon जूस ऐड कर लें।
ये देखिए, बस अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं, इसका लुक देख सकते हैं, इसका कलर देख सकते हैं और टेस्ट तो इसका कहना ही क्या। तो ज़रूर ट्राई कीजिए। यहाँ पर हम सर्व कर लेते हैं। ये देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। वीडियो पसंद आ रही है प्लीज़ SUBSCRIBE ज़रूर कर दें। तो यहाँ पर मैं आपको तोड़कर भी दिखाना चाहूँगी। ये देखिए, थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा नींबू। तो, तो इस गोश्त को, namkeen gosht को बनाने का रियल और ऑथेंटिक तरीका है ये। इसी तरीके से ये बनाया जाता है, इसमें कोई मसाले वगैरह ऐड नहीं होते हैं। ये देखिए बहुत अच्छी तरीके से कुक हुआ है, अंदर से बिल्कुल गल गया है। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा इस बकरा ईद पर इस रेसिपी को। आप जब भी ट्राई करते हैं तो मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाअल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर रहूँगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।